यहाँ पर हुई है आमीर खान की फिल्म पिरितम प्यारे की सुटिंग यह आप देख सकते हैं हम दूसरी लोकेशन भी आपको दिखाएंगे यह फिल्म की दूसरी लोकेशन है जहाँ पर आमीर खान लोकेशन है जहाँ पर आमीर खान लोकेशन है और यहाँ पर कुछ सीन भी स और मैं आपको बता दू कि ए दिल है मुश्किल मुवी की सूटिंग भी यही पर हुई थी और पिरितम प्यारे आमिर खान के बेटे जुनेद खान की अपकमिंग वैब स्रीज है पिरितम प्यारे के अंदर आमिर खान के बेटे जुनेद खान भी हैं और को एक्टर हैं संजे म तो चलिए हम आपको यह पूरा होटल या हवेली दिखा देते हैं आज किस वीडियो में हम प्रितम प्यारे कि आपको दो से तीन लोकेशन दिखाएंगे और वो जंगे भी दिखाएंगे जहां पर आमिर खान रुके हुए थे और मैं बता दू कि इस वक्त हम राजिस्थान के नवलगड में हैं और यह आप देख रहे हैं सहर की कूलवाल कोटी होटल यहाँ पर फिल्म के काफी सीन सूट किये गए हैं और इसके आश्पडोस में भी काफी सीन फिल्माए गए हैं और यह आप सामने देख सकते हैं कि यह किस तरह का एक hotel है और अब यहाँ पर कोई एक program चल लाया है और इसके पीछे एक shooting भी चल रही है यह आप देख सकते हैं यह देख लो इसका paint color किस तरह का है और और ए दिल है muskill की भी यहाँ पर कुछ scene suit किये जा चुके हैं वहाँ पर भी लेकर चलेंगे सबसे पहले चलते हैं कूलवाल कोठी में उपर की ओर उपर से हम आपको दिखाएंगे किस तरह का ये होटल है और यहाँ से आपको ये पूरी शूटिंग लोकेशन दिखाई देगी यहाँ पर आपको ज़्याद तर हवेलिया ही हवेलिया दिखाई देती है अब हम आ गए हैं नीचे और यहाँ पर हम किसी से पूछ कर कुछ सूटिंग लोकेशन के बारे में जानकारी भी लेंगे और उनसे पूछेंगे कि किस तरह के याँ पर सीन सूट किये गए है यह तो हो गई फिल्म की फर्स्ट लोकेशन अब आपको लेकर चलते हैं फिल्म की सेकंड लोकेशन पर अब हम पहुँच चुके हैं पिरितम प्यारे की सेकंड लोकेशन पर जहाँ पर कुछ और फिल्म के जो सीन्स हैं वो फिल्म आए गए गए थे तो यह पुरी जो लोकेशन है हम आपको दिखा देते हैं ये है ग्रेंड हवेली जो की नवलगड में ही पड़ती है और इसके साइड में ही है रिजोड इन दोनों जहाँ पर फिलिम के अन्य सीन्स सूट किये गए थे अब हम आपको इस हवेली में अंदर लेकर चलते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरह की ये अंदर से हवेली है आप देख सकते हैं किस तरह के डिजाइन बनाए गए हैं इसलिए यहाँ पर फिलिम मेकर अपनी फिल्मे सूट करने आते हैं ये हवेली पूरी तरीके से वैल मैंटेन है ये आप देख सकते हैं थोड़ा अंदर भी चलते हैं वहाँ पर भी आपको दिखा देते हैं ये अंदर भी काफी पैंटिंग है उपर भी कमरे हैं और ये देखे आप चारो तरप से पैंटिंग एट्रक्शन का केंदर बन रही है और ये बीच में दर फुआरा है और भी बहुत कुछ यहाँ पर देखने लाइफ चीजे हैं और मैं आपको बता दू सुटिंग के दोरान आम यहाँ पर मिटिंग होल भी है वो भी हम आपको दिखाएंगे पहले आप यह देख लीजे यहाँ पर किस तरह की खाना खाने की वास्ता है यह देख लो आप किस तरह की डिजाइन है और उपर यहाँ पर मिटिंग होल है यह देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ एंटिक प्रिदम प्यारे तो और भी वैसे ओती रहती है यह पर और चोटे में रहे लोकेशन भी काफी अच्छी है तो यह कितने साल पुराना हो गए काफी अच्छा वैल मेंटेन है और क्या क्या चीज यहां पर दिखाने लाइक है तो यह प्रिदम प्यारे की सोटिंग में लेकिन और भी कहीं फिल्मों की सोटिंग होती रहती है है देले मुस्किल की भी यही पर होई थी सूट अब हमें यह नहीं बता कि कौन से इन कहा हुआ था क्यूंकि बहुत बड़ा यह नबलगड है यहां पुरी 300 हवेली आ यह नबलगड में ही देख लो पूरा ही शांदा लोकेशन है देख लो वेल मेंटेन है पेंटिंग बहुत ही बड़ी आया है कि देख लो आप देख लो कावीची प्रेंटिंग है आप है ठीक है यह बहुत बड़ी यह बनागे रखा हुआ है देख लो का नाम है ग्रांड हवेली पहले मौरो की अवेली थी तो मौरार का यह ग्रांड हवेली वाले माली की खुईट लिया अभी होक्टर में कर दिया है तो गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही मैं आपको बता दू कि नवलगड की परमुख हवेली में से आती है यह इसलिए आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो बहुत जल्ब मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और आपको एक प्रितम प्यारे की सुटिंग लोकेशन कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं